नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's Vlog पर। दोस्तों, कोलियस जो है ये बिना फूलों के जो है garden में रौनक लगाने वाला पौधा है। इसकी पत्तियां ही इतनी ज़्यादा देखने में खूबसूरत होती हैं कि ये कई फूलों को जो है अपनी खूबसूरती से मात देती हैं। बहुत सारी अलग अलग वैरायटीज इनकी मिलती है और विंटर के अंदर जो है इनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी निकल के आती है। इनकी कटिंग तो वैसे आप किसी भी टाइम पर लगा सकते हैं कटिंग से, क्योंकि इनको बहुत ही ईजिली प्रोपगेट किया जा सकता है। लेकिन विंटर एक ऐसा टाइम होता है जब ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करते हैं, इनके अंदर जो है एक अलग ही चमक जो है वो दिखाई देती है। इस टाइम पर इनकी कटिंग भी बहुत ही ईजिली जो है सक्सेसफुल हो जाती है। मैंने अपने इस पौधे से देखिए जो है ये वाली ब्रांच तोड़कर निकाल दी, क्योंकि ये डी शेप थोड़ा हो रहा था। यहाँ से इसकी ये वाली ब्रांच जो थी वो थोड़ा तिरछी ऐसे निकल कर जा रही थी, बिल्कुल पौधे से अलग ही। बाकी सारी ब्रांचेस कहीं जा रही हैं, वो कहीं और जा रही है, और इस वजह से मैंने इसको जो है कट कर दिया और छोटे-छोटे प्लांटर्स के अंदर मैंने इनको जो है लगा रखा है। ऐसे ही ये वाला पौधा जो है इसको भी मैंने कटिंग लगाया है। देखिए इसके अंदर नीचे से ही दो ब्रांचेज आ रखी थी और पिंचिंग करने के बाद अब ये खूब अच्छे से घना हो रहा है। ये वाली भी मैंने जो है वो कटिंग से ही प्रोपगेट किया है और इस वाली से मुझे आज कुछ cuttings जो है वो लगानी है। मेरा ये वाला पौधा जिससे मैंने ये कटिंग जो है वो निकाली हुई है, उसी से मैंने एक कटिंग देखिए यहाँ पर लगाई है और ये कटिंग चल गई है। अभी मैं इसको रिपोर्ट करूँगा और साथ ही साथ जो है इन पौधों की कटिंग लगाऊंगा। कोलियस का पौधा जो है लोग बहुत जल्दी घबरा जाते हैं कि मेरा पौधा जो है वो अब अच्छा नहीं लगता देखने में, डी शेप सा हो गया है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कोलियस का जो प्लांट है ये एक टाइम के बाद जो है वो अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट कर लेता है, क्योंकि इसकी रूट्स जो होती हैं वो नीचे बहुत तेज़ी के साथ ग्रोथ करती हैं और एक टाइम के बाद वो बाउंड हो जाती हैं और जैसे जैसे पौधा पुराना होता जाता है ये इस तरीके से डी शेप हो जाता है। मतलब ब्रांचेज जो हैं वो पतली पतली लैगी होकर लंबी हो जाती हैं और पौधों के अंदर वो खूबसूरती नहीं रह जाती है जो हमें पौधे के अंदर एक्चुअली मिलनी होती है। तो आज मैं इस पौधे को, इस वाले पौधे को कम्प्लीटली जो है हटाने वाला हूँ। कोलियस जो है वो सबसे इजी टू प्रोपोगेट पौधा है। इसको हम कटिंग से जितना ज़्यादा लगाएंगे उतना ही ज़्यादा प्लांट हमारे पास बनते चले जाएंगे। बात करी जाए इस प्लांट की केयर की, तो गर्मियों में इसको जहां हम, आ, शेड में इनडायरेक्ट सनलाइट में रखते हैं, वहीं पर जो है अब हमको विंटर के अंदर इनको ऐसी जगह पर प्लेस करना है जहां पर मॉर्निंग में एक दो घंटे की इनको सनलाइट भी मिल जाए। उसके बाद पूरा दिन हमारा पौधा जो है वो इनडायरेक्ट लाइट में रहे। साथ ही साथ जो है बात अगर मिट्टी की करी जाए तो ये सौगी सी सॉइल, थोड़ी सॉइल पसंद करता है। सॉइल ऐसी होनी चाहिए कि जो वेल ड्रेन तो हो ही, मतलब एक्स्ट्रा वाटर जिससे बाहर निकल जाए, लेकिन साथ ही साथ जो है इसके जो अंदर जो है हमेशा मॉइस्चर मिट्टी के अंदर मेंटेन रहना चाहिए।
ये एक चीज़ का हमको ध्यान रखने की ज़रूरत है। अगला चीज़ जो है बात फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट की करी जाए तो बहुत ही कम फर्टिलाइज़र की रिक्वायरमेंट रखता है। सिर्फ हमको जो है मंथ में एक आध बार इनको लिक्विड फर्टिलाइज़र दे देना है और साल में दो बार जो है सॉलिड फर्टिलाइज़र। वैसे तो ये पौधा जो होता है इसकी जो मैक्सिमम लाइफ जो है, जिस तरीके से मैंने अभी आपको दिखाया कि मेरी प्लांट की ब्रांचेज जो हैं वो लैगी होकर अब ख़राब दिख रही हैं, तो चाहूँ तो मैं इसको अभी दो साल तीन साल तक चला लूँ, लेकिन वैसा ही डिशेप सा वो ख़राब सा दिखेगा, तो उसको रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस वजह से मैं एक पौधे की जो लाइफ मैक्सिमम बताऊँगा वो आठ से नौ महीने की होती है। आठ से नौ महीने बाद आप उससे कटिंग लगा लीजिए और नए पौधे बना लीजिए। तो फर्टिलाइज़र जो है आपको एक बार सॉलिड फॉर्म में जब दे देना है तो उसके बाद आप लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहिए, बस उसी से ही अपना काम चलाता रहता है। वाटरिंग की करी जाए बात तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया, मिट्टी के अंदर हमेशा आपको मॉइस्चर मेंटेन करके रखना है, लेकिन ओवर मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये रूट रॉट का भी शिकार बहुत जल्दी हो जाता है और साथ ही साथ जो है ओवर अगर इसके अंदर जो है मॉइस्चर कम रहेगा तो पत्तियां ये जो हैं बिल्कुल ऐसे सिकुड़ कर लटक सी जाती हैं और कुछ टाइम के बाद जो है वो ड्राई होकर गिरने लगती हैं। तो इतनी चीज़ों को हमको ध्यान रखना ज़रूरी है। अगर हम इन चीज़ों का ध्यान रख लेते हैं तो हमारा कोलियस का पौधा खूब अच्छा करेगा। मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, मैंने कल इवनिंग में जो है अपने उन प्लांट्स को पूरी तरीके से हटा दिया और उनसे जो है ये कुछ कटिंग्स लगा ली हैं। यहाँ पर मैंने अपने उस वाले प्लांट से ये कुछ कटिंग लगाई हैं और जो ख़राब हुए थे उनसे ये दो कटिंग यहाँ, दो कटिंग यहाँ डाली है और ये एक और पौधा जो मेरे पास है उससे मैंने कटिंग लगाई है। बाकी इस वाले पौधे की ऑलरेडी मेरे पास काफ़ी सारी कटिंग्स जो हैं वो बनी हुई हैं। तो ये मैंने कर लिया और कल शाम को हो रहा था हल्का हल्का अंधेरा, इस वजह से मैंने वीडियो को वहीं पर एंड कर दिया था। मैंने पौधे को हटा दिया, वरना टाइम मेरे पास सुबह नहीं बचता है और मैं कर नहीं पाता हूँ। और यहाँ पर देखिए जो है मैंने जो अपनी कटिंग्स ली थी, ये सभी की सभी जो है मैंने नीचे से इनकी पत्तियों को नीचे से हटाकर कुछ नोट्स जो हैं वो खाली कर लिए हैं। इन्हीं नोट्स से रूट का डेवलपमेंट होगा जब ये मिट्टी के अंदर जाएंगी। मैंने इनको पानी के अंदर सोख करके रखा हुआ था जिससे ये थोड़ा फ्रेश रहें। बाकी जो है अब मैं इनके निचले पार्ट में लगाऊंगा फंगिसाइड। मेरे पास साफ का ये फंगिसाइड है, मैं यही जो है इनके नीचे वाले पार्ट में लगाऊंगा। और किसी भी तरीके के रूटिंग हार्मोन का इस्तेमाल नहीं करना होता है जब हम कोलियस की कटिंग को लगाते हैं। ये इस तरीके से देखिए, ये रूटिंग हार्मोन जो है वो सॉरी फंगिसाइड जो है हम इस तरीके से लगा लेंगे। और ऐसे ही हम अपनी सारी कटिंग्स में करेंगे, जितनी हमारे पास कटिंग है सभी में जो है हम फंगिसाइड लगा लेंगे, जिससे किसी भी तरीके का फंगस ना पनपे हमारे कोलियस की कटिंग में। अच्छा, अब जब कोलियस की कटिंग लेके आते हैं तो इसका तो वाटर प्रोपगेशन भी हो जाता है, वहाँ पर भी हमको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है। लेकिन सॉयल में बहुत ही ईजिली प्रोपगेट हो जाती हैं, वाटर में बहुत बार रॉट हो हो के ये ख़राब होती रहती हैं। बस कटिंग हमारी लग गई, उंगली से एक होल बनाना है और इस तरीके से जो है वो कटिंग्स को डालते चले जाना है।
तो मैंने बहुत ही कम सॉइल ली है, मैं जिससे जो है जब मेरी कटिंग के लग जाए तो मैं पूरा ये पॉट जो है वो खाली कर लूँगा। तो इस तरीके से ये हमारी कटिंग्स लग जाएंगी और हमारा जो ख़राब हुआ कोलियस का पौधा है वो फिर से एक नए रूप में हमारे garden के अंदर आ जाएगा। ऐसे ही हमें करना भी चाहिए। कोलियस जो है ये है तो एक परमानेंट प्लांट, लेकिन इसकी एक ही प्लांट की लाइफ जो है वो परमानेंट रह तो रहती तो है, लेकिन वो उतनी खूबसूरती नहीं रह जाती इसके अंदर। आपका भी पौधा अगर ख़राब हो रहा हो, आप इस तरीके से जो है उसकी कटिंग लगा लीजिए और नए नए पौधे अपने प्लांट से बना लीजिए। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.